हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्रों का 22 फरवरी को हिंदी का पेपर है तो इस पेपर का आप संपूर्ण हल देखें और देख के आप 22 फरवरी को एग्ज़ाम देने चले जाइए। आपको मैक्सिमम प्रश्न जो होता है, जितने भी पेपर कराए हैं इन्हीं पेपरों में से आएगा। और आज जो आप सभी को हिंदी का पेपर कराने वाले हैं, इसमें से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम सवाल देखने के लिए मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को पूरा डिटेल में लिख के इस पेपर का संपूर्ण हल कराएंगे, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक बस एक बार देख लीजिए, सभी प्रश्नों का आंसर आपको याद हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए 2024 के लिए एक प्रकार का वायरल पेपर है और यहाँ पे हम हिंदी का संपूर्ण हल देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि आपका पेपर का जो सेट है डी ए है। जब आपको प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे सबसे ऊपर लिखना रहता है अनुक्रमांक और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि आपको कुछ यहाँ पे समय बता दिया गया है कितने नंबर का पेपर है। जैसे यहाँ पे देखिए समय जो है तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय है और पूर्णांक जो है टोटल सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है। यहाँ पे कुछ नोट दिया है कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होते हैं परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है। ये प्रश्न पत्र जो रहता है इसे पंद्रह मिनट तक आपको पढ़ना रहेगा। अब यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं, आपको प्रत्येक पेपर में सभी निर्देश के बारे में आप सभी को बता चुके हैं, तो आप इस निर्देश को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपको दिखा देते हैं, सभी निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा, सेम टू सेम इसी प्रकार का निर्देश आपको मिलेगा। आपको समय न गंवाते हुए सीधे प्रश्न पे लेकर चलते हैं और प्रश्न को हल करके बताते हैं, ठीक है। देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें 20 अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, आप वीडियो के लास्ट में ये बताइएगा कि 20 बहुविकल्पी प्रश्नों में से कितने प्रश्न आपके सही हुए, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा। तो आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं। तो ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं, तो ये लेखक है आपके शुक्ल युग के ही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इस पेपर का आप संपूर्ण हल फ्रेंड्स जरूर देखिएगा। इसको आप 21 तारीख को देख के भी चले जाते हैं तो 22 फरवरी को आप के पेपर में यदि क्वेश्चन ये पूछता है तो आप आसानी से कर लेंगे। तो इक्कीस फरवरी के रात को भी इस पेपर को आप यदि देख लिए तो आप अन्य जो छात्र हैं उनसे बहुत आगे रहेंगे, ठीक है।
देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल है, गबन की विधा है, यानी कि आपको गबन के बारे में बताना है कि गबन क्या है। तो आप सभी को ये प्रश्न कई बार करा चुके हैं, गबन क्या है, तो एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, कंकाल के लेखक हैं, तो आपको बताना है कंकाल के लेखक कौन है। तो आप सभी को ये भी प्रश्न कई बार रिपीट करा चुके हैं, तो कौन है, तो जयशंकर प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका चौथा नंबर का, कलम का सिपाही कृति है, यानी कि आपको बताना है कलम का जो सिपाही है किसकी कृति है। तो आप सभी को पता है कि किसका है, तो अमृत राय की है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका पांचवा नंबर का है कि शुक्ल युग की समय अवधि मानी जाती है। फ्रेंड्स आप जरूर बताइए कि 20 क्वेश्चन में तो कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा, जिससे आपको पता चल सके कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है। तो यहाँ पे देखिए शुक्ल युग की समय अवधि कब मानी जाती है, तो आप सभी को पता है कि उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच का समय शुक्ल युग की समय अवधि मानी जाती है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए, साकेत रचना है, यानी साकेत किसके द्वारा लिखा गया है? तो आप सभी को पता है कि साकेत जो लिखा गया है मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिए, महादेवी वर्मा कवयित्री हैं, यानी आपको बताना है कि महादेवी वर्मा जो हैं किस युग की कवयित्री हैं। ठीक है, तो ये किस युग की हैं, तो छायावादी युग की हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप आठवां नंबर का कि गंगा लहरी रचना है, यानी गंगा लहरी किसकी रचना है? तो आप सभी को पता है कि किसकी रचना है, तो इसका सही जवाब आप बताइए। देखिए इसमें आपका किसका हो जाएगा, तो देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा, पद्माकर जी। गंगा लहरी किसका रचना है, तो पद्माकर का। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए कि आधुनिक काल की समय सीमा क्या है? तो आप सभी को पता है कि अट्ठारह से लेकर अब तक का जो समय है आधुनिक काल का समय सीमा माना जाता है। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। ये भी प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं कि महादेवी वर्मा जो है इनकी रचना जैसे निहार हो गया, सांध्य गीत हो गया, दीपशिखा हो गया, महादेवी वर्मा की रचना है। जबकि युगांत जो है महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, जो कि यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं का नहीं वाला हो जाएगा। तो महादेवी वर्मा की रचना कौन सा नहीं है, तो युगांत नहीं है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपका ग्यारह नंबर का है, हास्य रस का अस्थायी भाव। तो आप सभी को पता है कि हास्य रस का अस्थायी भाव हास्य होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है कि पीपर पात सरिस मंडोला उपयुक्त में आपको अलंकार बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है, ठीक है। तो देखिए पीपर पात सरिस मंडोला में जो आपका अलंकार है वो है आपका उपमा अलंकार। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए इन प्रश्नों का आंसर आपको कई बार करा चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे रिवीजन टाइप हो रहा है, इसको आप पढ़ के जरूर चले जाइएगा, ठीक है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं आपको। देखिए तेरह नंबर का कि सोरठा छंद में चरण होते हैं, यानी कितने चरण होते हैं, तो सोरठा या रोला दोनों में आपके चार चरण होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो उपसर्ग के बारे में आप सभी को बता चुके हैं कि जो आपका जो शब्द देता है उसके प्रारंभ में जो शब्द जुड़ा होता है, जैसे देखिए यहाँ पे आपका क्या जुड़ा, उप जुड़ा है ना, तो यहाँ पे उपसर्ग क्या है, उप है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप याद रखिएगा कि प्रत्येक के कितने भेद है, तो प्रत्येक के टोटल दो भेद होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही है कि प्रत्येक के दो भेद हैं। अगला प्रश्न आप देखिए, हानि और लाभ में समास है। तो ये भी प्रश्न आपको कई बार बताएं कि जब इस बीच में हलंत रहता है तो वहाँ पे आपका हमेशा द्वंद्व समास होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। हानि लाभ पूछे, माता पिता पूछे, ठीक है, इस प्रकार से इसमें जो समास होते हैं द्वंद्व समास होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सत्रह नंबर का सवाल देखिए, मछली का पर्यायवाची है। तो मछली का पर्यायवाची क्या है, तो मछली का पर्यायवाची मीन है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो मछली का पर्यायवाची मीन है। देखिए फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न आपको बता रहे हैं, चाहे दीर्घोत्तरी हो, चाहे इसमें खंड काव्य हो, जितने भी प्रश्न आपके इस पेपर में सभी प्रश्नों का हम डिटेल में बताने वाले हैं, तो आप वीडियो के एक सेकंड के लिए भी स्किप मत किया कीजिए, ठीक है। अट्ठारह नंबर का देखिए, यद्यपि में कौन सी संधि है। यद्यपि जय देखिए यहाँ पे आधा द आ जाए आधा त आ जाए तो वहाँ पे हमेशा जो आपका संधि होता है यण संधि होता है। कौन सा संधि होता है, तो आपका हमेशा यण संधि होता है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आधा द मिले आधा त आ जाए, जैसे इस तरह आधा त आ जाता है तो यहाँ पे हमेशा यण संधि होता है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यद्यपि में कौन सी संधि है, तो यण संधि है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप आपको बताना है कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप क्या होगा। इसका हो जाता है मधुनी। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मधुनी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आपका बीसवां नंबर का क्या है प्रश्न कि पठताम धातु का वचन और पुरुष आपको बताना है कि पठताम धातु का वचन और पुरुष क्या है। तो देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब हो जाएगा, जो पठताम होता है उसमें प्रथम पुरुष है और द्वितीय वचन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो गया। देखिए यहाँ पे बीस बहुविकल्पी प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। आप कमेंट में बताएं कि बीस में से कितने आपके सवाल सही हुए हैं। अब देखिए यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड ब, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। चलिए खंड ब के सभी प्रश्नों को आप सभी को बताते हैं, उन प्रश्नों को आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न एक नंबर का है, एक नंबर का पहला नंबर आपका है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये प्रश्न कितने नंबर का टोटल है? छः नंबर का है, ठीक है। इसमें देखिए आपको गद्यांश दिया है, तो इस गद्यांश को यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना रहता है और पढ़ने के बाद इसका आंसर देना रहता है। आप पढ़ लीजिएगा कि जैसे आपको एक पढ़ के बताते हैं। आज हम इसी निर्मल, शुद्ध, शीतल और स्वस्थ अमृत की तलाश में हैं और हमारी इच्छा, अभिलाषा और प्रयत्न यह है कि वह इन सभी अलग अलग बहती हुई नदियों में अभी भी उसी तरह बहता रहे और इनको वह अमर तत्व देता रहे, जो जमाने के हजारों थपेड़ों को बर्दाश्त करता हुआ भी आज हमारे अस्तित्व को कायम रखते हुए और रखेगा। इसमें देखिए प्रश्न गद्यांश ये दिया है, इस पे तीन आधारित प्रश्न पूछता है। पहला पूछा है आपसे संदर्भ, दो नंबर का, रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे दो नंबर का। अगला है कि लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व किस कारण से आज भी कायम है, ये भी दो नंबर का, यानी टोटल ये प्रश्न छः नंबर का है। देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पे देखिए आप लिखिएगा खंड ब, पहले जैसे खंड ब का प्रश्न है तो यहाँ पे लिखिएगा खंड ब और यहाँ पे लिख लीजिए कोष्टक बना के वर्णात्मक प्रश्न। प्रश्न प्रश्न संख्या एक है तो लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या एक, और यहाँ से स्टार्टिंग के एक शब्द ऐसे आपको हर पेपर में बताएं, इस तरह आप लिख लीजिएगा। अब देखिए इसका संदर्भ लिखना है, कैसे लिखेंगे, लिखेंगे संदर्भ में कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, ठीक है। तो इस तरह से देखिए गद्य रहेगा तो यहाँ गद्यांश लिखिएगा, ठीक है, बस यह है ध्यान देना रहता है। गद्य रहेगा तो यहाँ गद्यांश लिखिएगा, पद रहेगा तो पद्यांश लिखिएगा। संदर्भ लिखने का तरीका एक ही है, बस पाठ और लेखक का नाम सिर्फ बदल जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो रेखांकित अंश ये है इसकी व्याख्या करना है, तो आप व्याख्या कैसे करेंगे, तो पहले तो आप हेडिंग बनाइएगा रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है। अब रेखांकित अंश की व्याख्या करने के बाद इसको लिखिएगा, ठीक है। देखिए हेडिंग बना लिया रेखांकित अंश की व्याख्या। अब लिखिएगा कि लेखक का कहना है कि भारतीय संस्कृति रूपी जो विशाल सागर में आकर गिरने वाली जो जाति, धर्म, भाषा आदि रूपी विविध नदियों में एकता रूपी जल अमृत की तरह प्रवाहित हो रहा है। इसमें जैसे आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जो लेखक हैं वही आप कहते हैं कि जो भारतीय संस्कृति है भारत की, उसमें अनेक प्रकार की जाति के लोग, धर्म और भाषा को मानने वाले लोग हैं, लेकिन एक नदी के समान एक ही जगह आकर ये सभी लोग मिलते हैं। तो यही चीज़ इसमें आपको बताया गया है। परंतु देखिए यहाँ पे, परंतु आज यह एकता रूपी जल विभिन्न कारणों से दूषित हो रहा है, ठीक है।
हमें आज भी उस अमृत तत्व की तलाश है जो सदियों पूर्व प्रभावित होता था। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बस लेखक का कहना यह है कि पहले प्राचीन समय में जो भारत की संस्कृति है उसमें जो है जाति, धर्म, भाषा और विविध विविध भाषाओं को मानने वाले लोग में एकताएं थी। एक नदी के समान, जैसे सभी नदियां आपको क्या होता है कि जाके सागर में मिलती है, उसी तरह सभी नदियों के समान सभी धर्म को मानने वाले लोग क्या थे कि एक ही जगह मिलते थे। लेकिन वर्तमान समय में जो जाति, अनेक धर्म, अनेक प्रदूषण भारत में फैल गया है, जिसके कारण उसमें क्या है कि सभी अनेक प्रकार के अनेक प्रकार के उसमें दुष्प्रभाव देखने के लिए मिल रहा है। ठीक है, तो यही इसके बारे में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो लेखक है कहना चाहते हैं। ठीक है, अब देखिए आपको इस प्रश्न का आंसर दे दिया। अब अगला देखिए, लेखक के अनुसार अस्तित्व किस कारण से भी आज भी कायम है। तो देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे लिखिएगा तीसरा नंबर का कि लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व भारतीय संस्कृति की एकता के कारण आज भी कायम है। यानी कि भारत की जो संस्कृति है उसके कारण हमारी एकता है, तो उसके कारण आज का अस्तित्व हमारा कायम देखने के लिए मिलता है। तो यही आपको इसका आंसर लिखना था। ठीक है, अब देखिए आपके सामने दो प्रश्न इसमें से पूछता है, एक अथवा करके देता है, तो आपको दोनों प्रश्न हल करा देते हैं। यदि आपको इन दोनों में से कोई भी एक बोर्ड के एग्जाम में आता है गद्यांश तो आप आसानी से लिख सकते हैं। चलिए इस गद्यांश को भी आपको हल करके बता देते हैं कि आप इसका आंसर कैसे लिखेंगे। जैसे देखिए पहले यहाँ से लेके, जैसे आपको पता है यहाँ से पढ़िएगा, जब इसको पढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा है ना मित्रता, तो आपको मित्रता शब्द से पता चल जाएगा कि किस पार्ट से लिया गया है, तो मित्रता नामक पार्ट से लिया गया है। ठीक है, इसके लेखक कौन है, तो मित्रता का आप सभी को पता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसके कौन है, लेखक हो गए। देखिए इतना चीज़ आपको बस पार्ट से ही पता चल जाएगा। तब यहाँ पे देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो देखिए यह कोई बात नहीं, यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, व्यक्ति एक दूसरे को और क्यों दे, क्या देखकर आकर्षित होते हैं। प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का है। चलिए इसको आपको हल करके बताते हैं। तो देखिए क्या करेंगे आप, पहले यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा, अथवा ला अथवा ला लिखिएगा, और यहाँ पे बस ये लिख लीजिएगा कि यह कोई बात डॉट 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 करके उत्साह। ये तो लिखने का तरीका आप सभी को पता चल गया होगा। संदर्भ लिखने का तरीका वही है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के हिंदी के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। इस तरह लिखना है। रेखांकित अंश की व्याख्या अपने शब्दों में कैसे करेंगे, लेखक का कहना है कि एक समान रुचि व स्वभाव के लोगों में ही मित्रता नहीं हो सकती, ठीक है। तो देखिए इसमें देखिए आप ध्यान दीजिएगा, जब भी रेखांकित अंश की व्याख्या लिखना होगा तो यहाँ पे लिखिएगा लेखक का कहना है कि प्रत्येक, चाहे गद्य हो चाहे पद्य हो, ठीक है, चाहे संस्कृत में हो, आप लेखक का कहना है या कवि का कहना है, इस तरह आप जरूर लिखेंगे। गद्यांश है तो लिखेंगे लेखक का कहना है, पद्यांश है तो लिखेंगे कि कवि का कहना है, इस तरह, ठीक। स्टार्टिंग में ये शब्द जरूर प्रयोग कीजिएगा। अब लिखिएगा एक समान रुचि स्वभाव के लोगों में ही मित्रता नहीं हो सकती, बल्कि समाज में इसके विपरीत दो विभिन्न दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्तियों में भी मित्रता हो सकती है। यानी कि इसमें देखिए आप फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि दोस्त आपके हैं तो सभी की रुचियां स्वभाव एक समान नहीं होगा। हो सकता है कि आपकी रुचि किसी चीज़ में है, ठीक है, क्रिकेट खेलने में है, तो हो सकता है दूसरा आपका मित्र उसका पढ़ाई में हो या मोबाइल चलाने में हो। इस तरह अनेक प्रकार की रुचियां होती है, लेकिन उनमें आपकी क्या होता है, मित्रता होती है। यही बात यहाँ पे कहा गया है। अब देखिए इसके बारे आगे क्या लिखेंगे कि देखने को मिलती है, व्यक्ति चाहता है कि जो गुण उसमें नहीं है उन्हीं गुणों से युक्त व्यक्ति से मित्रता बढ़ाई जाए, जिससे जीवन में कठिन समय आने पर वह उनसे सहायता व मार्गदर्शन प्राप्त कर सके। तो आप फ्रेंड्स आप देखते होंगे जितने भी मित्र हैं तो एक रुचि के नहीं होते हैं, लेकिन कितने छात्र जैसे पढ़ा, जो छात्र पढ़ने वाले होते हैं तो सोचते हैं कि जो पढ़ने वाले छात्र उन्हीं से मित्रता करें, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐसा नहीं होता है, लेकिन विपरीत होता है, कोई पढ़ने वाला है तो कोई घूमने वाला है, कोई मोबाइल चलाने वाला है, कोई क्रिकेट खेलने वाला है, उसमें देखेंगे तो आपकी मित्रता रहती है, ठीक है। तो यही लेखक का कहना है, यही अपने शब्दों में यहाँ पे लिखना रहता है। अब देखिए अगला प्रश्न पूछा है तीसरा नंबर का कि व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होते हैं। तो देखिए प्रस्तुत गद्यांश के अनुसार व्यक्ति समाज में विभिन्नता देखकर ही एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। आकर्षित मतलब कि जैसे आपकी रुचि अलग है, दूसरे मित्रता की रुचि अलग है, तो दोनों में विभिन्नता देखी गई, इसी विभिन्नता को देखकर एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। यही चीज़ लिखना था आपको। तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछा था आप आसानी से जैसे आपको समझाए हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको बार बार कह रहे हैं कि वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। इसी जो जितने भी पद्यांश और गद्यांश, चाहे संस्कृत का हो चाहे हिंदी का गद्य पद हो, सभी आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक बस एक बार देख लीजिए, इसमें से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आएगा तो आप जैसे समझाएं इसी तरह आप लिख के चले आइएगा और एग्जामिनर एक भी नंबर आपका नहीं काटेगा जैसे बताएं, ठीक है। देखिए ये भी आपका छह नंबर का प्रश्न है। ये आप देखिए पद्यांश यहाँ से आपका प्रारंभ होता है। यहाँ पे आपका पूछा है कि देखिए पहला पद्यांश है कि निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कहीं समुझाई सौ दे, बुझती साज नहासी, को है जनक को है जननी, जनक माने पिता, जननी माने माता, कौन नारी और कौन दासी, दासी माने दास, ठीक है, ठीक है। कैसे कैसे बरन भेष है कैसो की ही रस्म अभिलाषी, ठीक है। और आगे देखते हैं लाइन, देखिए, पोवेगो पुनि कियो अपनो जौरे करेगो गासी, सुनत मौन है रहियो बावरो, सूर सबे मतिनासी। अब यहाँ पे मिल गया सूर, सूर का मतलब सूरदास, ठीक है, यानी कि इसका मतलब हुआ कि सूरदास के द्वारा लिखा गया है, सूर सागर नामक पाठ से लिया गया है। देखिए आपको जब ये पद्यांश पढ़े, पद्यांश में उनका लेखक का नाम मिल जाता है इस तरह, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा है संदर्भ, दो नंबर का ये रहता है, रेखांकित अंश की व्याख्या भी दो नंबर का रहेगा, मधुकर शब्द का अर्थ बताते हैं तो दो नंबर का यहाँ पे रहेगा। टोटल ये प्रश्न आपका छः नंबर का होने वाला है। देखिए आपको इसका जैसे पद्यांश रहेगा तो पद्यांश का संदर्भ लिखते समय क्या ध्यान देना है, देखिए यहाँ पे, देखिए आप प्रश्नोत्तर संख्या अपना डाल दीजिएगा और यहाँ पे संदर्भ लिखिएगा। प्रस्तुत जब पद लिखिएगा तो यहाँ पे बस ध्यान दीजिएगा, जब पद का लिखना है तो लिखिएगा पद्यांश, यानी प्रस्तुत पद्यांश महाकवि सूरदास जी द्वारा रचित सूरसागर महाकाव्य से हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के खंड काव्य में संकलित पद शीर्षक के उद्धृत है, इस तरह आप लिख दीजिएगा, ठीक है। या जैसे आपको गद्य वाला बताएं उस तरह जैसे समझाएं उसी तरह लिख सकते हैं। रेखांकित अंश की व्याख्या करना होगा, कैसे करेंगे कि गोपियां उद्धव से कहती हैं कि ये निर्गुण ब्राह्मण किस देश के निवासी हैं, उनके पिता व माता का नाम क्या है, ठीक है, माता और पिता का नाम क्या है लिखेंगे। मित्र अरे कौन स्त्री है, कौन उसकी दासी है, उसका रंग रूप कैसा है, उसकी वेशभूषा कैसा है तथा वह किस रस की इच्छा रखने वाला है। इन प्रश्नों का उत्तर देने के लिए गोपियां उद्धव पर जोर देती हैं। यानी कि यहाँ पे जो रेखांकित अंश था उसकी व्याख्या इस प्रकार से आपको करना था, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पूछा मधुकर शब्द का अर्थ बताना है, तो आप देखिए इसका कैसे बताएंगे, तो यहाँ पे तीसरे प्रश्न का आंसर आप देखिए कैसे लिखेंगे, तो तीसरा प्रश्न का आंसर लिखिएगा, मधुकर शब्द उद्योग के लिए प्रयुक्त किया गया, किसके लिए प्रयुक्त किया गया है, तो उद्योग के लिए प्रयुक्त किया गया है। इस प्रकार से इस प्रश्नों का आंसर आप दीजिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न आपका आता अथवा, इस प्रश्न को भी आपको साथ में बता देते हैं, ठीक है। देखिए इसके पार्ट जब इसको पढ़ेंगे तब इसमें से ही आपको उसके पार्ट का नाम पता चल जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है अतुलनीय जिसके प्रताप, ठीक है, आप प्रताप शब्द को ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ से लेके आप पूरा यहाँ तक पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, पहले कि इसमें भी संदर्भ आपको बताना है, रेखांकित अंश की व्याख्या बताना है, फिर इसमें बताना है कि उपर्युक्त जो पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है। तो देखिए यहाँ पे आप इसको पढ़िएगा, आपको कैसे करना है देखिए इसका आपको लिखना रहेगा संदर्भ, तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे संदर्भ में कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड के स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया है। इसके कवि रामनरेश त्रिपाठी जी हैं। यानी किस पाठ से लिया गया है? स्वदेश प्रेम से। और इसके लेखक या इसके रचयिता या इसके लेखक कवि कौन है? तो रामनरेश त्रिपाठी जी हैं। और यहाँ पे बस क्या लिखें, जब पद्यांश रहेगा तो यहाँ पे पद्यांश लिखना है। यही संदर्भ लिखते समय आपको ध्यान देना है। अब देखिए यहाँ रेखांकित अंश जो है इसकी व्याख्या कैसे करेंगे। लिखेंगे कि कवि कहना चाहता है कि यह आकाश भी हमारे पूर्वजों की विजय घोषों और युद्ध की गर्जनाओं को उनके बार बार सुन चुका है। इस तरह आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी व्याख्या करना पड़ेगा। कहने का मतलब जो यहाँ पे है ये रेखांकित अंश है, इसी के व्याख्या करना है, तो आप जैसे बताएं इसी तरह आप इसकी व्याख्या कर लीजिएगा। इस पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है? तो देखिए इसमें महिमा का जो वर्णन किया गया है, इस गद्यांश को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें जो पूर्वज थे उनकी महिमाओं का वर्णन किया गया है। अब देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे। पद्यांश में कवि ने अपने पूर्वजों की महिमा का वर्णन किया है, तो इस प्रकार से इसका आंसर आपको देना था। ठीक है, तो देखिए आपका गद्य, हिंदी का जो गद्य और पद्य पूछता है सभी आपके कंप्लीट हुए। अब चलिए अब देखते हैं संस्कृत के। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए संस्कृत में क्या है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ लिखना है। ध्यान दीजिएगा संदर्भ लिखना है और हिंदी में सिर्फ अनुवाद करना है। यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा, आपको ये कई बार करा चुके हैं। जब पढ़ेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक, देखिए ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश केंद्र स्थलम अस्ति। यहाँ पे नगर शब्द मिलेगा तो आप तुरंत समझ लीजिएगा किस पाठ से लिया गया है, वाराणसी, वाराणसी। ठीक है, वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। अब इसी का हिंदी में अनुवाद भी करना, संदर्भ लिखना है। तो देखिए संस्कृत में संदर्भ आप कैसे लिखेंगे, ठीक है, देखिए इसका संस्कृत में जैसे लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे ऐसा नगर या डॉट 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 करके, तो ये सभी आपको पता हो गया। संदर्भ कैसे लिखेंगे, संदर्भ लिखने का तरीका वही है, बस पाठ का नाम पता चल जाएगा, आप लिख लेंगे। देखिए प्रस्तुत गद्यांश, गद्य तो यहाँ पे गद्यांश लिखिएगा, हमारी पाठ्यपुस्तक के संस्कृत खंड में संकलित, संकलित मतलब होता है लिया गया है, यानी किस पाठ से लिया गया है ना, संकलित मतलब होता है लिया गया, वाराणसी नामक पाठ से, यानी कुल मिला के लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक के संस्कृत खंड में, संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, इसका हिंदी में जो अनुवाद करना है देखिए कैसे करेंगे हिंदी में अनुवाद। यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। ठीक है, यही से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश चारों ओर फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहीं आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया। ठीक है, तो इस तरह करना था आपको इसका व्याख्या, ठीक है, हिंदी में।
यहाँ पे देखिए शब्दों को पकड़ के यदि आपको नहीं आएगा तो इसका तरीका भी आप सभी को बताएं कि संस्कृत में यदि आप गद्य और पद्य का हिंदी अनुवाद करना है, आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको ट्रिक से कैसे हल करेंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ आपके उसको भी देख सकते हैं कि किस ट्रिक के माध्यम से आप संस्कृत के गद्यांश हो चाहे पद्यांश हो या हिंदी का किसी का आपको लिखना है तो किस ट्रिक से आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें देखिए आपको अथवा में भी देता है, ठीक है। चलिए इस गद्यांश को देखिए पढ़ लेते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा आप लोग। इसमें भी आपको क्या करना है कि हिंदी में अनुवाद करना है और संदर्भ लिखना है, ठीक है। देखिए इसको आप कैसे लिखेंगे, पहले इसको पढ़ लीजिएगा आप लोग ना। अस्माकं संस्कृति सदा गतिशील वर्तते, मानव जीवनम संस्कर्तुम ऐसा यथा समयम नवाम नवाम विचारधाराम स्वीकारतो, इस तरह पढ़िएगा, ठीक है। देखिए अब इसका आंसर लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, पहले नंबर संदर्भ लिखिएगा कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। तो ये किस पाठ से लिया गया, भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इसका हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए। हमारी संस्कृति सदा गतिशील है, ठीक है। हमारी जो भारत की संस्कृति है क्या है, सदा गतिशील है। मानव जीवन को संस्कारित करने के लिए यह समय समय पर नई नई विचारधाराओं को स्वीकार करती है और नई शक्ति प्राप्त करती है, ठीक है, नई शक्ति प्राप्त करती है। फिर लिखेंगे इसके बारे में और आगे, यह हठ नहीं है जो उचित और कल्याणकारी है वह, देखिए यहाँ पे वह यहाँ वह हर्षपूर्वक स्वीकार होता है। इसकी गतिशीलता, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, गतिशीलता का रहस्य मानव जीवन के सदा रहने वाले आदर्शों जैसे कि सत्य की प्रतिष्ठा, सभी प्राणियों में सम भाव, विचारों में उदारता और आचरण में दृढ़ता में निहित है। इस तरह आपको संस्कृत में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए संस्कृत के जितने भी गद्य पद थे आप दोनों को करा दिए हैं, इन दोनों को भी साथ में तैयार कर लीजिए। अब देखिए अगला प्रश्न आपका है चौथा, पद्यांश से संबंधित प्रश्न है। अब इस प्रश्न का आंसर आप कैसे लिखेंगे, इसमें भी क्या करना रहता है कि टोटल पाँच नंबर का प्रश्न है, इसमें भी आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। आप इसको पढ़िएगा यहाँ से लेके यहाँ तक, और पढ़ने के बाद इसका भी आपको क्या करना है कि पहले संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमोद्रस्य दक्षिणम वर्षम तद् भारतम नाम भारती यत्र संतति, ठीक है।
देखिए ये जो पद्यांश है आपका वीरा वीरण पूज्यते से लिया गया है। किस पाठ से लिया गया? वीरा वीरण पूज्यते से। अब देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, तरीका वही है। आप बार बार संदर्भ यदि देख रहे होंगे तो आपको याद भी हो गया हो गया होगा और लिखने का तरीका भी पता चल गया होगा। प्रस्तुत श्लोक संस्कृत खंड से वीरता वीरण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है, बस इतना लिखना है। इसका हिंदी में देखिए अनुवाद कैसे करेंगे। जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में है स्थित है, वह भारत नाम का देश है, जहाँ की संतान भारती है। तो इस प्रकार से इस पद्यांश का आपको क्या करना था, उत्तर देना था। यानी समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण। देखिए उत्तर मतलब उत्तर, यानी सम, ये समुद्र से मतलब समुद्र, समुद्र के उत्तर में और क्या है कि दक्षिण में क्या है, हिमालय। हिमालय मतलब हिम मतलब हिमालय, दक्षिण के हिमालय में, ठीक है। इस तरह आपको क्या करना था, वर्ष तत् भारतम नामम, यानी उसका नाम क्या है, भारत है, जहाँ पे आपके भारतीय संतान रहते हैं। तो इस प्रकार से इसका क्या करेंगे, संस्कृत में अनुवाद करना रहता है। अब अगला प्रश्न देखिए आपका अथवा में, तो दोनों प्रश्नों करा देते हैं, लेकिन बोर्ड के एग्जाम में इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर देना रहता है, इतना आपको पता रहना चाहिए। आपको दोनों प्रश्नों के साथ में इसलिए करा रहे हैं कि इन दोनों में से कोई भी आपके बोर्ड के एग्जाम में आ जाए तो आप आसानी से उसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या आ गया आपका कि किम नु हित्वा प्रियो भवति किंतु हित्वा न सोचति, किम नु हित्वार्थानां भवति किंतु हित्वा सुखी भवेत्। अब देखिए इसका करना है, कैसे करेंगे। अब देखिए इसका संदर्भ आपको लिखना रहेगा, तो कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के जीवन सूत्रावली नामक पाठ से लिया गया है। तो आप जीवन सूत्रावली नामक जो पाठ है इसको खूब बढ़िया से पढ़ लीजिए, इसमें से हंड्रेड परसेंट एक श्लोक आपका जरूर देता है, ठीक है। तो जीवन सूत्रावली नामक पाठ से लिया गया, इस तरह लिखेंगे। अब देखिए इसका कैसे व्याख्या करेंगे, ठीक है, तो आपको व्याख्या भी बताते हैं इसका। देखिए किम न हित्वा प्रियो मतलब होता है, किम न हित्वा मतलब किसको छोड़कर, न न किम न हित्वा प्रिय भव भवति किंतु किन्नु हित्वा न सोचती, मतलब किसको छोड़कर प्रिय होता है। प्रिय मतलब प्रिय होता हो, भवती माने होता है, तो किसको छोड़कर प्रिय होता है, भवती मतलब होता है, प्रिय मतलब प्यारा, मतलब किसको छोड़कर प्रिय होता है। किन्नु हित्वा न सोचती, ठीक है, किसको छोड़कर शोक नहीं होता है, ठीक है। इस तरह आपको क्या करना है, देखिए व्याख्या करना है। लिखेंगे कि किसको छोड़कर प्रिय होता है, किसको छोड़कर शोक नहीं करता है, किसको छोड़कर धनवान हो जाता है और किसको छोड़कर सुखी हो जाता है। इस तरह इसको क्या करना था, आपको व्याख्या करना था। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न प्रारंभ होता है।
तीन नंबर का प्रश्न रहेगा, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना रहता है। तो देखिए यहाँ पे आप सभी को मुक्ति दूत वाला बताते हैं। जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है वहाँ के छात्र उस खंड काव्य को हल करना रहता है, ठीक है। तो जितने भी गाजीपुर के छात्र हो गए, जितने उन्नाव, आगरा ये सभी होते हैं, वहाँ पे मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है। तो आपको मुक्तिदूत में दो प्रश्न इस तरह पहला और दूसरा पूछता है। इन दोनों प्रश्नों में से सिर्फ एक प्रश्न हल करना रहता है। यहाँ पे देखिए गांधी जी का चरित्र चित्र कहता है, तो गांधी जी का चरित्र चित्र आप सभी को बताते हैं। इसके अलावा सेकंड वाला है कि मुक्तिदूत खंडकाव्य के पंचम सर्ग का कथानक अपने शब्दों में लिखिए। इन दोनों प्रश्नों में से जो प्रश्न आपको आ रहा है उसका आंसर दे सकते हैं। यहाँ पे गांधी जी का चरित्र चित्रण आप सभी को बताते हैं और कैसे लिखेंगे, ये कई बार भी बताएं प्रश्न को, फिर भी आपको बता देते हैं। यहाँ लिख लीजिएगा नायक का चरित्र चित्रण या महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्रण। अब महात्मा गांधी जी के बारे में जो कुछ आप जा रहे हैं वही लिखना रहता है। कैसे लिखेंगे? गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। यानी गांधी जी जानते हैं कि पूरे देश में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध व्यक्ति थे। अपने गरिमा में अलैंगिक चरित्र बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए, ठीक है, आप सभी को पता है। इस खंड काव्य के नायक गांधी जी हैं। प्रस्तुत खंड काव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र की निम्नलिखित विशेषता है। जैसे विशेषताएं मतलब वो पता है आप सभी को ये कि वो हरिजनों के उद्धारक थे, देशभक्ति थे और मातृभक्त थे, दिव्य पुरुष थे। ये सभी जो उनके बारे में आप विशेषताएं जा रहे हैं उन्हीं के बारे में ये सब लिखना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए इनके विशेषताओं के बारे में हम देख लेते हैं जल्दी जल्दी। आप सभी को ये बता चुके हैं डिटेल में, ठीक है। आप पहले वीडियो देखे होंगे तो सब ये लिख चुके होंगे प्रश्न को। दिव्य पुरुष के बारे में आप क्या लिखेंगे कि महात्मा गांधी महान पुरुष पृथ्वी पर अवतार के रूप में प्रकट हुए, जो पृथ्वी के दुखों का हरण करने के लिए आते हैं। इस प्रकार गांधी साधारण पुरुष न होकर एक दिव्य पुरुष के रूप में कहलाए। हरिजनों के उद्धार की पता है कि आप सभी को कि हरिजनों जो पीछे पिछड़े लोग थे उनसे बहुत लगाव रखते थे, उन्हें आगे बढ़ाने का प्रयास करते थे। तो ये हरिजनों के क्या थे, एक प्रकार के उद्धारक थे। महात्मा गांधी ने जीवन प्रयत्न दलितों, पिछड़ों तथा हरिजनों को गले लगाया। गांधी के जीवन का मुख्य उद्देश्य भी हरिजनों का उद्धार करना था। मातृभक्त थे वो, माता और जो महिलाएं थी उनसे ज़्यादा वो क्या करते थे, उनका सम्मान रखते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप गांधी जी माँ के प्रति श्रद्धा और भक्ति की भावना रखते थे। गांधी जी ने उदारता, परोपकार, दया तथा सत्यता आदि गुणों को माँ से ही सीखा था। तो इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा कि जो खंड काव्य से तीन नंबर का प्रश्न पड़ता है तो आपको इसी प्रकार से इसको लिखना रहता है। इसके अलावा जितने भी खंड काव्य हैं जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है वहाँ के छात्र उसी खंड काव्य को हल करेंगे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
ये अपने ज़िले में जितने भी छात्र होंगे वो अपना देख सकते हैं कि किस ज़िले में कौन सा खंड काव्य पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो एक ही प्रश्न इसमें से करना रहता है, इतने जितने प्रश्न आपको दिखाए हैं। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है छठवां नंबर का। दी, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखिए। पाँच नंबर का प्रश्न रहता है। देखिए आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हुआ, जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना है। आप सभी को कराए हैं डिटेल में, आपको कई बार ये प्रश्न करा चुके हैं, तो इस प्रश्न को भी आपको साथ में तैयार करना है, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न है कि दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। जैसे पांचवा नंबर का देखिए, अरे पांचवा करें, पाँच नंबर का यह प्रश्न है। आपको तुलसीदास, सुभद्रा कुमारी चौहान और बिहारी लाल, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि तुलसीदास जी का आपको बताते हैं, ठीक है। देखिए तुलसीदास जी का जीवन परिचय आप सभी को कई बार बता चुके हैं, फिर भी देख लीजिए। तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था? 1532 में। मृत्यु कब हुआ था? 1623 ईस्वी में। जन्म स्थान क्या था उनका? राजापुर, चित्रकूट, उत्तर प्रदेश। माता का नाम जो था हुलसी था, पिता का नाम आत्माराम दुबे था, गुरु का नाम नरहरि दास था, पत्नी का नाम रत्नावली। उनकी जो प्रमुख रचना है जैसे रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली, दोहावली आदि, ये इनका संक्षिप्त परिचय इस तरह लिखेंगे। लिखने के बाद अब देखिए जीवन परिचय आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। जीवन परिचय देखिए आप लिखेंगे। तुलसीदास का जन्म चित्रकूट जिले के राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें त्याग दिया था। नरहरि दास ने इनका पालन पोषण किया था। काशी के शेष सनातन नामक विद्वान ने इन्हें वेदों, पुराणों आदि ग्रंथों का ज्ञान कराया था, ठीक है। इनका विवाह रत्नावली से हुआ था। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक व्यतीत हुआ। इनकी मृत्यु काशी के अस्सी घाट पर सन 1623 ईस्वी में हो हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं लिखिए, इसलिए कि तीन नंबर इस पे मिलता है, उसकी रचना पे आपको दो नंबर मिलने वाला है, तो अलग से रचना आपको लिखना पड़ेगा। जैसे रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, ठीक है, इस तरह लिख लीजिएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सातवां नंबर का प्रश्न आपसे पूछेगा कि श्लोक लिखना रहेगा। श्लोक आपका दो नंबर का रहेगा। चलिए श्लोक भी आपको बता देते हैं। देखिए आपको दो श्लोक बताते, इन दोनों श्लोकों में से जो श्लोक आपको याद होगा, दोनों में से कोई एक ही श्लोक करना रहेगा। आपको यहाँ पे दो श्लोक बता देते हैं। देखिए पहला श्लोक आपका है कि मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च विभूषणम कौपिनम यत्र कौशयम सा काशी केन मियते। इसके अलावा भी आपको कोई श्लोक याद होगा तो आप लिख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि इसी श्लोक को लिखेंगे, बस जो याद होना चाहिए वही श्लोक आप लिखिएगा। आपको सिंपल बस श्लोक बता रहे हैं, ठीक है।
अगला श्लोक है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। इन दोनों में से कोई एक श्लोक आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा, जो याद रहेगा वो आप लिख दीजिएगा, ठीक है। ये दो नंबर इस पर आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न आपसे देखिए संस्कृत से संबंधित आपको उत्तर पूछता है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में देना रहेगा, टोटल चार नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए आपको इन चारों में से कोई दो ही प्रश्न आपको करना है और प्रत्येक दो दो नंबर का रहेगा। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करते हैं कि चारों प्रश्नों को बता देते हैं कि चारों प्रश्नों का आंसर क्या होगा। यदि बोर्ड के एग्जाम में ये आ जाता है तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। जैसे ज्ञानम कुत्र संभवति, ठीक है, तो मतलब इसका होता है कि ज्ञान कहाँ पे संभव है, यानी ज्ञान कहाँ पे आपको प्राप्त होगा या संभव है। तो देखिए ज्ञान आपको पता है कि कैसे आंसर लिखेंगे, लिखेंगे ज्ञानम, ज्ञानम सर्वत्र, सर्वत्र संभवति, संभवति, ठीक है, इस तरह लिख देंगे, यानी कि ज्ञान सभी जगह से आपको संभव है, यानी प्राप्त हो सकता है। अगला प्रश्न, भारतीय संस्कृति मूल किम अस्ति, ठीक है, तो देखिए इसका क्या लिखेंगे आंसर, इसका लिखिएगा विश्वस्य, यह प्रश्न भी करवाएं, विश्व, विश्वस्य क्या लिखेंगे, विश्वस्य स्रष्टा, स्रष्टा ईश्वर, ईश्वर, ठीक है। बस एक बार देख लीजिए, जिससे आपके पेपर में आए तो आप आसानी से इसका आंसर लिख सकते हैं। अस्ति इति भारतीय संस्कृते, संस्कृते मूलम अस्ति, मूलम अस्ति, ठीक है, तो इसका जवाब ये हो जाएगा। अब कुत्र मरणम मंगलम भवति, ठीक है, तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा वाराणसी, वाराणसी मरणम मंगलम भवति, ठीक है, इस तरह इसका आंसर लिख देंगे। अब देखिए चंद्रशेखर का आसीत, इसका आंसर क्या होगा आपका, तो इसका लिखिएगा चंद्रशेखर, चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध, प्रसिद्ध क्रांतिकारी, क्रांतिकारी देशभक्त, देशभक्त च आसीत च आसीत। ठीक है, इस प्रकार से आपको सभी का प्रश्न का आंसर बता दिए। इन चारों में से कोई दो प्रश्न का ही आंसर करना रहता है, आप कर लीजिएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका नौ नंबर का है कि किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना रहता है, तो यहाँ पे चार दिया है, चार में से जिसमें एक पर आपको आ रहा है उसको कीजिएगा। देखिए आतंकवाद का निवारण, वृक्षारोपण, मेरा प्रिय कवि, नारी शक्तिकरण। तो आप सभी को आतंकवाद का निवारण पर अच्छे तरीका से बहुत डिटेल में आप सभी को निबंध लिखने का तरीका आप सभी को बता दिए हैं। देखे नहीं होंगे तो जाके प्लेलिस्ट से उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स जितने भी पेपर थे इन पेपरों को आप एक दो बार देख के पेपर में ज़रूर जाइएगा। आपको मैक्सिमम क्वेश्चन जितने भी पेपर कराए हैं आपको उन्हीं इन्हीं सभी पेपरों में से क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।